दोस्तों नमस्कार, वेलकम, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आप क्या पसंद करोगे, ज़्यादा पैसे का इन्वेस्टमेंट या कम पैसे में बेस्ट सर्विस? 1770 लगा लिया तो बैठे रहोगे, लेकिन तीन सौ चौवन से ज्वाइन हो गए तो पूरी कायनात में नाम बना लोगे। तो दोस्तों इसी तरह का पोस्टर फेसबुक पर शेयर किया जा रहा है और ये पोस्टर मैंने फेसबुक से निकाला है। NexMoney और एक जो नया प्लान सर्विस सेक्टर के अंदर आया है इनर एक्सपर्ट या INR EXPERT, इसके बीच डिफरेंस बताया जा रहा है। हालांकि इनके बीच तुलना नहीं की जा सकती। NexMoney बहुत बड़े लेवल पर है, NexMoney के साथ इसका कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन कुछ लोग कंपैरिजन में लगे हुए हैं और गलत जानकारी शेयर करते हैं फेसबुक पर। तो फेसबुक से ही मैंने ये पोस्टर लिए हैं। सही जानकारी देना मेरा काम है। इस चैनल पर हम सही एजुकेशन देते हैं, सही चीज़ें हम अपने चैनल पर बताते हैं और हम किसी कंपनी की बुराई नहीं करते यहाँ पर, लेकिन हमारा काम है कि अपनी NexMoney टीम को एजुकेट करना, हमारा काम है हमारी NexMoney टीम को सिखाना और सही जानकारी देना। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही है कि मैं आपको सही जानकारी दूं ताकि NexMoney के अंदर आप अच्छे से काम कर सको और बिना भटके हुए आप अच्छे से काम कर सको, क्योंकि MLM की दुनिया एक भूल भुलैया है। इसके अंदर अगर भटक गए तो भटकते ही रहोगे, कभी इधर प्लान में कभी उधर प्लान में, और ये चीज़ सभी को पता है, ठीक है। तो मेरी टीम भटके ना, NexMoney के जो यूजर्स हैं वो भटके ना, उनको सही जानकारी देना मेरा काम है, इसीलिए मैंने ये पोस्टर निकाले हैं और सही जानकारी देने का मैंने फैसला लिया है। तो दोस्तों एक ये पोस्टर है जो शेयर किया जा रहा है, एक और पोस्टर मैं दिखाना चाहूँगा। जी हाँ, एक ये पोस्टर भी शेयर किया जा रहा है और इसमें NexMoney और INR EXPERT के बीच जो डिफरेंस है वो बताया गया है कि INR EXPERT 200 लेवल का प्लान है और NexMoney 10 लेवल का प्लान है। INR EXPERT तीन सौ चौवन की प्राइम मेंबरशिप है और NexMoney में 1770 की प्राइम मेंबरशिप है। INR EXPERT 600 रिवार्ड पॉइंट देता है, NexMoney 1500 रिवार्ड पॉइंट देता है, ठीक है। आधार पेमेंट उपलब्ध है और यहाँ पे नहीं है। INR EXPERT recharge bill shopping merchant पर दो परसेंट, दो परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट कैशबैक देता है। NexMoney recharge bill shopping merchant पर एक परसेंट, पच्चीस परसेंट डिस्काउंट पॉइंट, एक परसेंट, एक परसेंट कैशबैक देता है। तो दोस्तों मेरे को ये समझ में नहीं आता कि इस भाई ने यहाँ पर क्या गलती कर दी, कहीं इस भाई ने उल्टा तो नहीं लिख दिया, या फिर एक झूठ जो फैलाया जा रहा है NexMoney को लेकर और INR EXPERT को कंपैरिजन करते हुए। और यहाँ पर क्या तीन सौ चौवन की ही प्राइम मेंबरशिप है INR EXPERT में? और जो नेटवर्किंग करते हैं उन लोगों का एक्सपीरियंस यहाँ पर काम आएगा और उन लोगों को पता है कि 200 लेवल तक तीन सौ चौवन की प्राइम मेंबरशिप पर इनकम कितनी होगी। चौवन रुपये तो जीएसटी है, तीन सौ रुपये ज्वाइनिंग है और तीन सौ रुपये को बांटेगी कंपनी 200 लेवल तक, तो कितना बंटेगा दोस्त?
ये चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। आप सोच सकते हैं कि तीन सौ रुपये दो सौ लेवल तक इनकम ये कैसे होता है मैनेज? तो, तो क्या तीन सौ चौवन की ही प्राइम मेंबरशिप है या कुछ और पैसा भी कंपनी लेती है? क्योंकि 200 लेवल तक जब आपको इनकम बांटनी है तो तीन सौ रुपये से तो पार पड़ेगी नहीं, कुछ और लोचा है इसके अंदर। तो वो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इस वीडियो में बने रहिएगा। मेरा काम है आपको सही जानकारी देना। ये थी गलत जानकारियाँ जो पोस्टर फेसबुक पर शेयर किए जा रहे थे, और मैं चाहता हूँ कि आपको सही जानकारी मिले। INR EXPERT का प्लान जानने के लिए मैंने किसी भाई से संपर्क किया और उनसे प्लान जाना INR EXPERT का, और पीडीएफ फाइल भी मैंने ली। जी हाँ, पीडीएफ भी है मेरे पास, ठीक है। तो पीडीएफ देखने के बाद, प्लान देखने के बाद पता चला कि यार ये तीन सौ रुपये दो सौ लेवल तक कैसे बांटे जाते हैं और कितने रुपए और एक्स्ट्रा लिए जाते हैं मेंबर से, वो चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। तभी 200 लेवल तक इनकम बंटे, बंटेगी। ये सबको पता है, ये लॉजिक है, ये मैथमेटिकली लॉजिक सबको पता है। तो दोस्तों अब बात करेंगे कि क्या वाकई में तीन सौ चौवन ही प्राइम मेंबरशिप है INR EXPERT की या और कुछ लेती है। उसके लिए चलेंगे हम पीडीएफ फाइल के अंदर और मैं आपको दिखाऊंगा पीडीएफ फाइल कि क्या प्लान है और तीन सौ चौवन रुपये ही लेती है या कुछ और भी लेती है। ये सच्चाई मैं आपको बताने जाऊंगा और लास्ट में इन दोनों एप्लीकेशन की सही तुलना हम करेंगे। जी हाँ, ये तुलना जो यहाँ पर की गई है ये एकदम गलत है और इस गलत को सही करने का काम है हमारा। इस चैनल पर गलत को सही किया जाता है, तो बने रहिएगा और चलते हैं, इसको सही करते हैं। तो दोस्तों ये है पीडीएफ फाइल INR EXPERT की, और यहाँ पर प्लान मैं आपको बताऊंगा कि तीन सौ चौवन रुपये ही है या कुछ और भी कंपनी लेती है। तो दोस्तों इस प्लान को नौ सेक्शन के अंदर बांट दिया गया। नौ सेक्शन में बांटने का मतलब ये है कि आपको एक बार नहीं नौ बार आईडी अपग्रेड करनी पड़ेगी, यानी कि यहाँ पर मात्र तीन सौ चौवन रुपये से काम नहीं चलने वाला है आपका। आपको बहुत बड़ी अमाउंट आपको देनी पड़ेगी 200 लेवल की इनकम के लिए। वो जो अपग्रेड है कितनी बार करना पड़ेगा, नौ बार करना पड़ेगा, और कितनी कितनी अमाउंट में आपको करना पड़ेगा वो हम बताएंगे और साथ में जोड़ के बताएंगे कि टोटल अपग्रेड की इनकम, टोटल अपग्रेड के लिए ज्वाइनिंग अमाउंट कितनी है INR EXPERT के अंदर, वो कैलकुलेट करके बताएंगे आपको लाइव। तो चलिए साथ में हम खोल लेते हैं कैलकुलेटर और यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। जी हाँ, हम चलते हैं कैलकुलेटर की तरफ और अब करते हैं इसकी कैलकुलेशन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सेक्शन वन की, और यहाँ पर मिलती है आपको बारह लेवल तक इनकम सेक्शन वन के अंदर। और दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर बारह लेवल तक ही आपको इनकम मिलेगी तीन सौ चौवन के प्लान में। यह एक सच्चाई है, अगर आप तीन सौ चौवन ही देते हैं तो आपको सिर्फ बारह लेवल की इनकम मिलेगी, दो सौ लेवल की नहीं मिलेगी, जैसा कि पोस्टर में बताया गया है, वो एक सच नहीं है। आपको बारहवें लेवल से आगे की इनकम चाहिए तो आपको दूसरी बार और अपग्रेड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको तीन सौ चौवन से अपग्रेड करना पड़ेगा, तब आपको यहाँ पर बारह लेवल की इनकम मिलेगी। तो सबसे पहले तीन सौ चौवन रख लेते हैं हम अपने कैलकुलेटर के अंदर। जी हाँ थ्री फिफ्टी फोर रुपीज़ जो पहले पे करने पड़ते हैं। अब बात करते हैं, अगर बारहवें लेवल से आगे की इनकम आपको चाहिए तो आपको सेक्शन टू में आना पड़ेगा और आपको यहाँ पर सात सौ से अपग्रेड करना पड़ेगा। सात सौ रुपये आपके वॉलेट से कट जाएंगे और फिर आपको मिलेगी सत्ताईस लेवल तक इनकम। इसको भी हम जोड़ लेते हैं, प्लस करते हैं सात सौ। इसके बाद सत्ताईस लेवल तक ही आपको इनकम मिलेगी। अगर आपको और आगे लेवल तक इनकम चाहिए तो आपको एक बार फिर अपग्रेड करना पड़ेगा और आपको जाना पड़ेगा सेक्शन थ्री के अंदर। जी हाँ, ये है सेक्शन थ्री। यहाँ पर आपको पंद्रह सौ से अपग्रेड करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आपके वॉलेट से पंद्रह सौ रुपये और कटने वाले हैं। आपकी मेहनत की कमाई के पंद्रह सौ रुपये और यहाँ पर कटेंगे और आप पंद्रह सौ रुपये कटवाने के बाद, कटने के बाद आपको मिलेगी बयालीस लेवल तक, फोर्टी टू लेवल तक इनकम। जी हाँ, अभी भी दो सौ लेवल तक नहीं पहुँचे हैं दोस्तों, यानी कि पंद्रह सौ रुपये आपके और कटेंगे, फिर आपको मिलेगी बयालीस लेवल तक इनकम। जी हाँ, तो पंद्रह सौ रुपये और ऐड कर देते हैं जो ज्वाइनिंग अमाउंट है उसके अंदर। जी हाँ, ये आपकी ही कमाई है दोस्तों जो कटेगी। अब दोस्तों पंद्रह सौ रुपये कटने के बाद आप बयालीस लेवल तक ही इनकम ले सकते हैं, उससे आगे की इनकम नहीं ले सकते। अब भी आप दो सौ लेवल तक इनकम नहीं ले सकते। जी हाँ, इसके लिए आपको और अपग्रेड करना पड़ेगा, चौथी बार और अपग्रेड करना पड़ेगा आपको यहाँ पर पैंतीस सौ रुपये। जी हाँ, three thousand five hundred rupees, पैंतीस सौ रुपये से आपको यहाँ पर अपग्रेड करना पड़ेगा, तब आपको सेवेंटी फाइव लेवल तक इनकम मिलेगी। पैंतीस सौ रुपये आपके वॉलेट से और कटेंगे, तो इसको भी हम जोड़ लेते हैं। पैंतीस सौ रुपये और कटेंगे आपके, तो इसको भी हम जोड़ लेते हैं। टोटल कितना हो गया, छः हज़ार प्लस ज्वाइनिंग अमाउंट हो गया। और छः हज़ार अमाउंट पे करने के बाद आप सेवेंटी फाइव लेवल तक आप एलिजिबल हो गए इनकम लेने के लिए। अभी भी आप दो सौ लेवल तक नहीं पहुंचे हो दोस्तों, छः हज़ार रुपये आप दे चुके हो, लेकिन अभी भी आपको दो सौ लेवल तक इनकम नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं, अगर आगे और जाना है आपको, आगे की इनकम चाहिए तो आपको फिर पांचवीं बार अपग्रेड करना पड़ेगा। जी हाँ, लाइफ में एक बार अपग्रेड नहीं करना है, यहाँ पर नौ बार आपको अपग्रेड करना है। अभी तो पांचवीं बार हम पहुँचे हैं और पांचवीं बार आपको अपग्रेड करना पड़ेगा यहाँ पर सात हज़ार छः सौ रुपये से, यानी कि आपके वॉलेट से सात हज़ार छः सौ रुपये और कटेंगे, तब आप सौ लेवल तक की इनकम लेने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। तो हम सात हज़ार छः सौ रुपये और ऐड कर देते हैं, इसके अंदर और जोड़ देते हैं सात हज़ार छः सौ रुपये। अब देखिए, सौ लेवल की इनकम लेने के लिए आपको तेरह हज़ार छः सौ चौवन रुपये देने पड़ेंगे, तब आपको सौ लेवल की इनकम मिलेगी। तो आप पीछे झांक के देखिएगा कि उसमें क्या दे रखा था कि तीन सौ चौवन रुपये में दो सौ लेवल इनकम, अभी तो सौ लेवल ही इनकम आई है और यहाँ पर तेरह हज़ार छः सौ पचास चौवन रुपये आपको इन्वेस्ट करना पड़ रहा है। अब इसके पीछे लॉजिक भी देंगे लोग, उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा।
अब चलते हैं, पांचवीं बार अपग्रेड कर लिया आपने, सात हज़ार छः सौ रुपये आपने दे दिए। अब छठी बार आपको अपग्रेड करना है और यहाँ पर छठी बार जब आप अपग्रेड करेंगे तो आपको बारह हज़ार रुपये देने पड़ेंगे दोस्तों। बारह हज़ार रुपये से अपग्रेड होगी आईडी, फिर आपको मिलेगी 125 लेवल तक इनकम। तो बारह हज़ार और जोड़ कर लेते हैं और इसमें ऐड कर लेते हैं बारह हज़ार, क्योंकि बारह हज़ार आपके और कटने वाले हैं। तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार छः सौ चौवन रुपये आपके कटेंगे, यानी कि पच्चीस हज़ार तक आपको देने पड़ेंगे प्राइम मेंबरशिप के, तब आप 125 लेवल तक इनकम लेने के लिए एलिजिबल रहोगे। सातवीं बार फिर आपको अपग्रेड करना पड़ेगा। जी हाँ, अगर आपको एक सौ छत्तीसवें लेवल के बाद की, एक सौ पच्चीसवें लेवल के बाद की इनकम चाहिए तो आपको फिर अपग्रेड करना पड़ेगा। जी हाँ, अट्ठारह हज़ार रुपये फिर आपको देने पड़ेंगे आपके वॉलेट से, फिर आप डेढ़ सौ लेवल तक इनकम के लिए एलिजिबल हो जाओगे। तो अठारह हज़ार रुपये और ऐड कर लेते हैं, क्योंकि ये अठारह हज़ार रुपये आपके कटेंगे, प्लस अठारह हज़ार रुपये, फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़। फिर आपको आगे आठवीं बार अपग्रेड करना पड़ेगा। यहाँ पर आठवीं बार अपग्रेड करने के लिए आपको पच्चीस हज़ार रुपये आपको देने पड़ेंगे, पच्चीस हज़ार से अपग्रेड करना पड़ेगा आपको। पच्चीस हज़ार और ऐड कर देते हैं इसके अंदर। सारा आपके सामने हो रहा है, सारा कैलकुलेशन आप देख लेना, ठीक है। तो ये आठवीं बार कर लिया और नौवीं बार फिर अपग्रेड करना पड़ेगा आपको। जी हाँ, मैंने कहा ना, नौ बार अपग्रेड करना पड़ेगा आपको, एक बार नहीं। यहाँ पर आपको अपग्रेड करने के लिए प्राइम मेंबरशिप लेनी पड़ेगी आपको पैंतीस हज़ार रुपये से। पैंतीस हज़ार रुपये की प्राइम मेंबरशिप लेने के बाद आप 200 लेवल तक इनकम लेने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। जी हाँ, पैंतीस हज़ार और ऐड कर देते हैं इसके अंदर। अब देखिए दोस्तों, ये है वो ज्वाइनिंग अमाउंट जो INR expert लेता है, एक लाख तीन हज़ार छः सौ चौवन रुपये, यानी कि तीन सौ चौवन नहीं, एक लाख तीन हज़ार छः सौ चौवन रुपये ज्वाइनिंग अमाउंट है INR expert की, और इसके बदले में आपको 200 लेवल तक इनकम मिलेगी। तो दोस्तों, जैसा कि पोस्टर में दिखाया गया, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए, तीन सौ चौवन का प्लान, 200 लेवल इनकम, क्या ये सच्चाई है? बिल्कुल नहीं है दोस्तों। सच्चाई वो है जो मैंने आपको दिखाई, सच्चाई ये है जो मैंने आपको जोड़ के दिखाई। एक लाख तीन हज़ार छः सौ चौवन रुपये आपके वॉलेट से कटेंगे, आपको नौ बार प्राइम मेंबरशिप लेनी पड़ेगी, तब जाके आपको 200 लेवल तक इनकम मिलेगी। ये है सच्चाई, ये है प्लान। ये पीडीएफ मैंने किसी ब्रदर से मांगी थी और उनसे बात की, फ़ोन पर भी बात करके मैंने पूरा प्लान जाना, तब जाके मेरे को ये इन्फॉर्मेशन मिली। और सही इन्फॉर्मेशन देना मेरा काम है और मैं चाहता हूँ कि NexMoney में जो लोग जुड़े हुए हैं वो भटके नहीं, वो NexMoney में काम करते रहे और एक लेवल तक पहुँचे, अचीवमेंट करें। सक्सेस NexMoney से ही मिलने वाली है। ये प्लान आते रहेंगे, जाते रहेंगे, आपको भटकाते रहेंगे, लालच देते रहेंगे। यहाँ पर तीन सौ चौवन रुपये का लालच दिया जा रहा है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, जो बंदा ज्वाइन होने के लिए तीन सौ चौवन रुपये दे सकता है, क्या वो सत्रह सौ सत्तर रुपये ज्वाइन होने के लिए नहीं दे सकता? NexMoney में तो एक बार ही अपग्रेड करना है सत्रह सौ सत्तर रुपये से।
यहाँ तो आपको नौ बार अपग्रेड करना है, एक लाख प्लस की अमाउंट होती है अगर जोड़ते हैं तो। मैंने जोड़ के बताया आपको आपके सामने। दोस्तों अब वापस आते हैं इसी पोस्टर पर, आप क्या पसंद करोगे? तो भाई हम तो जीवन में एक बार सत्रह सौ सत्तर रुपये देना ही पसंद करेंगे। तीन सौ चौवन के लालच में बार बार कभी तीन सौ चौवन, कभी छः हज़ार, कभी पंद्रह हज़ार, इस तरह से एक लाख रुपए हमें लुटाने नहीं है। यहाँ पर हमें सत्रह सौ सत्तर से एक बार ही अपग्रेड करना है NexMoney के अंदर। यहाँ पर आपको नौ बार अपग्रेड करना है, नौ बार, यहाँ पर एक बार। तो दोस्तों आप डिसाइड करो यहाँ पे कि आप नौ बार अपग्रेड करना चाहोगे या एक बार। अब बात करते हैं कि INR expert दो सौ लेवल का प्लान है, तो NexMoney भी भैया अनलिमिटेड लेवल का प्लान है। जी हाँ, NexMoney दस लेवल तक तो इनकम देती ही है, इसके साथ ही आपको अनलिमिटेड लेवल तक silver royalty, gold royalty, diamond royalty आपको यहाँ पर देती है। वो चीज़ें आपको नहीं दिखाई देती, कंपनी रॉयल्टी देती है कंपनी के टर्न ओवर का। अब तो NexMoney के अंदर सैलरी इनकम भी मिलेगी। जिस सिल्वर स्टार की इनकम एक महीने की पच्चीस सौ से ज़्यादा है, उस सिल्वर स्टार को यहाँ पर मिलेगी एक परसेंट कंपनी के टर्नओवर की सैलरी इनकम। क्या ये चीज़ें आपकी कंपनी देती है एक लाख रुपए देने के बाद? क्या INR expert एक लाख रुपए लेने के बाद इतना सब कुछ देती है? नहीं देती। दो सौ लेवल तक आपको इनकम देती है बस। मास्टर इनकम के नाम पे बस वो एक क्या है कि टॉफ़ी है जो फेंकी और लोग छोटे बच्चे टॉफ़ियों के लालच में आ जाते हैं। जैसे कि हमारे डायमंड रोहिला जी कहते हैं छोटे बच्चे हैं टॉफ़ियों के लालच में आ जाते हैं, तो वो तीन सौ चौवन के प्लान की और मास्टर इनकम की टॉफ़ी फेंकी और बहुत सारे छोटे बच्चे जो अभी छोटे छोटे लीडर, लीडर तो नहीं कहूँगा उनको, अभी भी नए नए लोग हैं MLM के अंदर, वो NexMoney को छोड़ के उधर भाग खड़े होते हैं या किसी और कंपनी को छोड़ के उधर भाग खड़े होते हैं। तो दोस्तों लालच में मत आइएगा, लालच में आकर किसी कंपनी को ज्वाइन मत होना, क्योंकि लालच में आकर ज्वाइन होगे तो वहाँ पर आपको धोखा ही मिलेगा, वहाँ पर आप सक्सेस नहीं हो सकते, क्योंकि जहाँ पे लालच दिया जाता है वहाँ पर तो फंसाया ही जाता है। दोस्तों भूल भुलैया की मैं बात करूँगा। जी हाँ, चलते हैं फेसबुक पर। यह है MLM की दुनिया और यह है भूल भुलैया। यहाँ पर बहुत से लोग अपना प्लान शेयर करते हैं, बहुत से लोग एक कंपनियों से दूसरी कंपनियों में ज्वाइन होते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें होती है, लेकिन यहाँ पर सीखने को बहुत कुछ मिलता है। यहाँ पर जो लोग एक कंपनी से दूसरी कंपनी में भागते हैं, दूसरी कंपनी से तीसरी कंपनी में भागते हैं, वो इसी भूल भुलैया में भागते ही रहते हैं ज़िंदगी भर। लेकिन जो लोग टिके हुए हैं वो लोग यहाँ पर सक्सेस हैं। जी हाँ, जो लोग टिके हुए हैं एक कंपनी के अंदर वो लोग यहाँ पर सक्सेस हैं। तो एक अच्छी सी कंपनी ज्वाइन करो, उसमें टिके रहो। मैं ये नहीं कहता कि आप NexMoney ही करो, अगर आपको NexMoney आसान लगता है, जी हाँ, ये गारंटी से कह सकता हूँ, सभी से आप पूछ लेना, NexMoney सबसे अच्छा आसान, सबसे आसान डायरेक्ट सेलिंग कंपनी है। यहाँ पर आप बहुत जल्दी सक्सेस हो सकते हो।
मैं यही कहूँगा कि आप एक कंपनी में टिके रहें। ऐसे लालच देने वाले प्लान बहुत आएंगे, ऐसे प्लानों में ज्वाइन मत होना, क्योंकि एक नाव पर बैठे रहोगे तो आप किनारे तक पहुंच जाओगे। अगर आप नाव बदलते रहोगे तो वहीं उसी भूल भुलैया में फंसे रहोगे, जैसा कि लीडर यहाँ पर फंसे रहते हैं। मैंने देखा है यहाँ पर लोग रोज़ नए नए प्लान चेंज करते हैं, रो-, लोग रोज़ नए नए प्लान बदलते हैं और अलग अलग प्लान में फिर जीरो से स्टार्ट करते हैं। मैंने बहुत से ऐसे NexMoney वाले लीडर से बात की, वो कोई गोल्ड स्टार है, कोई सिल्वर स्टार है, अच्छी उनकी टीम है, लेकिन बोलते हैं कि हमने NexMoney छोड़ दिया, हमने दूसरा प्लान ज्वाइन कर लिया, हमने INR EXPERT ज्वाइन कर लिया, हमने वो प्लान ज्वाइन कर लिया, उसमें जीरो से स्टार्ट किया। अरे भाई NexMoney में ऑलरेडी आप सिल्वर हो, गोल्ड हो, तो आपको क्या ज़रूरत है अदर प्लान में जाने की, क्योंकि NexMoney जितना कोई भी प्लान नहीं देता, ये रियलिटी है, ये एक सच्चाई है। और NexMoney का जो लेवल है ना, जिस लेवल पर सर्विस सेक्टर की पहली डायरेक्ट सेलिंग कंपनी पहुंच चुकी है, उस लेवल तक कोई भी सर्विस सेक्टर की कंपनी आज तक नहीं पहुंची। जिसने भी शुरू किया, जी हाँ, जो भी कंपनी आई सर्विस सेक्टर के अंदर वो भाग गई। अब देखते हैं जो कंपनियां आई है वो कितने दिन और टिकती है। ये लालच है लो-, जो लोगों को दिया जाता है। और मैं दोस्तों से यही कहूँगा कि आप NexMoney करते हैं तो उसी को करते रहिए अच्छे से, क्योंकि यही प्लान है जो आपको आगे तक लेके जा सकता है। दोस्तों अब करते हैं सही मायने में तुलना। जी हाँ, जो चीज़ें हमने देखी है, जो प्लान हमने देखा है NexMoney का तो ऑलरेडी जानते हैं, और INR EXPERT का मैंने बताया आपको। तो अब, अब होगी इसकी सही मायने में एक तुलना। जो फेक फैलाया जा रहा था उसके अगेंस्ट जाकर के हमने वीडियो बनाया है ताकि सही जानकारी लोगों तक मिले। दोस्तों अब आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको ज़िंदगी में एक बार सत्रह सौ सत्तर रुपये देने हैं या नौ बार आप प्राइम मेंबरशिप देते हुए तीन सौ चौवन की, सात सौ की, पंद्रह सौ की, पैंतीस सौ की, सात हज़ार छः सौ की, इस तरह से एक लाख तीन हज़ार छः सौ चौवन रुपये में आपको ज्वाइन होना है। आप डिसाइड कीजिए सत्रह सौ सत्तर रुपये देने हैं या एक लाख तीन हज़ार छः सौ चौवन रुपये देने हैं। सत्रह सौ सत्तर रुपये में आपको अनलिमिटेड लेवल तक रेफरल इनकम, रॉयल्टी इनकम आपको यहाँ पर मिलेगी, और यहाँ पर एक लाख तीन हज़ार छः सौ चौवन रुपये में दो सौ लेवल तक ही इनकम आपको मिलेगी। हालांकि इतने लेवल तक लोग पहुँच नहीं पाते हैं, जब तक इतने लेवल तक इसका आधा क्राइटेरिया पार करते हैं लोग या तो कंपनी को छोड़ देते हैं या कंपनियां ही उनको छोड़ के चली जाती है। बोलते ये हैं दो सौ लेवल, चार सौ लेवल, लेकिन इतने लेवल तक कोई पहुंच नहीं पाया है। इसके बाद सैलरी इनकम है NexMoney के अंदर, यहाँ पर मास्टर इनकम है, और NexMoney के अंदर कंपनी रॉयल्टी दी जाती है, यहाँ पर कोई रॉयल्टी नहीं दी जाती। कैशबैक की बात करें तो INR EXPERT में बहुत कम कैशबैक है, NexMoney में ज़्यादा कैशबैक है, यानी कि NexMoney जितना कैशबैक देती है उससे बहुत कम कैशबैक देती है। ये आप जान सकते हैं उन्हीं लोगों से, उनको पता है, मेरे को पता है, मैंने देखा है प्लान, मैंने कॉल करके अच्छे से जाना है। तो ये है सही मायने में अंतर। NexMoney एक उस लेवल पर कंपनी पहुंच चुकी है, अब आगे प्रोग्रेस ही प्रोग्रेस है। इतनी मुश्किलें आने के बाद खड़ी है, लेकिन बाकी कंपनियां नहीं खड़ी रह पाई। अब ये नई कंपनियां आई है, देखते हैं कितने दिन तक चलती है। तो ये था पूरा सिस्टम जो मैंने आपको बताया समझिए और सही कंपनी को चूज़ कीजिए, आपको बार बार पैसे ना देना पड़े। क्योंकि अब जब उनसे पूछते हैं तो वो क्या कहते हैं कि पैसा तो अपनी कमाई से ही कटेगा, वॉलेट से कटेगा, अपनी जेब से तो नहीं देना। तो भाई लोगों, मैं आपको ये बता दूं कि जो वॉलेट होता है ना, वो अपनी ही पॉकेट होती है, उसके अंदर अपनी ही कमाई होती है, अपनी ही मेहनत की कमाई होती है, उस पर कंपनी का कोई हक नहीं होता। और उसी वॉलेट से वो पैसे कटेंगे प्राइम मेंबरशिप के नाम पर। पहले तीन सौ चौवन की प्राइम मेंबरशिप, फिर सात सौ की, फिर पंद्रह सौ की, फिर पैंतीस सौ की, फिर छिहत्तर सौ की, फिर बारह बारह हज़ार की, फिर अठारह हज़ार की, फिर पच्चीस हज़ार की और फिर पैंतीस हज़ार की प्राइम मेंबरशिप। ये इतने रुपए आपके वॉलेट से कटेंगे आपकी कमाई के INR EXPERT के अंदर, तब जाके आपको दो सौ लेवल तक इनकम मिलेगी। और NexMoney में सिर्फ सत्रह सौ सत्तर रुपये एक बार देने हैं ज़िंदगी के अंदर। तो आप डिसाइड कीजिए क्या सही है क्या गलत, कौन सी कंपनी हमें करनी चाहिए। तो दोस्तों ये था वीडियो मेरे को अवेयर करने का, सही जानकारी देने का, जो मार्केट के अंदर झूठ फैलाया जा रहा है उन चीज़ों से अवेयर कराने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई थी। और उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। और कोई राय आपको देनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी टीम के अंदर, ताकि सही जानकारी उन तक पहुंच सके। तो दोस्तों वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।